mulayam singh yadav कह चुके हैं कि ये मेरा आखिरी चुनाव होगा। लेकिन बड़ी बात कुमार अभिषेक, वो तस्वीर थी जब मायावती वोट मांग रही थी mulayam singh yadav के लिए, 26 साल बाद दोनों साथ आए थे। अब ये बताइए कि मंच से तो वोट मांग लिए गए, लेकिन ग्राउंड पर क्या कार्यकर्ता एक हुए हैं?
देखिए नवजोत, पूरी कोशिश इसी बात की है कि जो गठबंधन के वोटर्स हैं वो एक साथ हों और इसकी ही हमें कह सकते हैं एक बानगी हमें पिछले दिनों दिखाई दी जब दोनों नेताओं ने यहां पर ज्वाइंट रैली की थी। बता दूं कि आज 10 जगहों पे चुनाव है Uttar Pradesh में और सबसे बड़ा जो क्षेत्र है वो मैनपुरी है। मैनपुरी से mulayam singh yadav चुनाव लड़ रहे हैं, पिछली बार भी जीते थे, हालांकि उन्होंने ये सीट छोड़ दी थी, उसके बाद उनके भतीजे यहां से जीते थे। लेकिन इस बार का चुनाव बेहद अहम है। mulayam singh yadav ने साफ कह दिया है कि उनका आखिरी चुनाव है। यादव लैंड है, गढ़ है यादवों का। तकरीबन साढ़े चार लाख के आसपास उनके अकेले वोट हैं। दलित और यादव अपने आप में बहुत बड़ा कॉम्बिनेशन है। बीजेपी यहां प्रेम सिंह शाक्य को बीजेपी ने उतारा है, जो कि जो इस कॉम्बिनेशन से इतर जो दूसरी जातियां हैं उसके कंसोलिडेशन की उम्मीद कर रही हैं। हम इस वक्त सैफई में हैं और तमाम जो परिवार के वोट हैं यहां डाले जाएंगे, चाहे मुलायम सिंह खुद डालेंगे, इसके अलावा अखिलेश यादव, डिंपल यादव, साधना साधना सिंह, इसके अलावा जो प्रतीक है, शिवपाल यादव हैं, तमाम लोग जो पूरे परिवार का यादव परिवार जो है इस बूथ पर वोट डालेगा। ये जो बूथ है ये मॉडल बूथ के तौर पर मैं आपको दिखा दूं कि मॉडल बूथ के तौर पर इसे घोषित किया है मैनपुरी प्रशासन ने और साढ़े सात बजे के बाद से आना शुरू होगा। mulayam singh yadav तकरीबन 10 बजे के आसपास आएंगे, अखिलेश यादव और डिंपल यादव साढ़े दस बजे के आसपास पोल करेंगे। सुबह हमें जो जानकारी दी गई थी कि शिवपाल यादव वोट करेंगे, लेकिन बताया जा रहा है कि अब वो देर दोपहर वोट कर सकते हैं। रामगोपाल यादव अपने परिवार के साथ आएंगे। तो बेहद ही अहम है यहाँ का चुनाव नवजोत, और तमाम नजरें इस वक्त टिकी हुई हैं। लेकिन एक बात बता दूं कि बीजेपी ने आज तक यहां से जीत हासिल नहीं की है।
बिल्कुल।
ऐसी स्थिति में और mulayam singh yadav ने यह ऐलान कर दिया है कि वो आखिरी चुनाव है, तो आप अंदाजा लगा सकती हैं कि यहां क्या हो सकता है।
हम्म हम्म बिल्कुल। और सबसे इंटरेस्टिंग।